Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। देश में चल रहे हालात को देखते हुए काफ़ी सारे स्टूडेंट इस कंफ्यूजन में हैं कि neet twenty twenty के एग्जाम online mode पर होगी या फिर offline mode पर होगी, क्योंकि केसेज अभी लगातार स्पीड से बढ़ रहे हैं। तो अभी ऑनलाइन मोड पर neet twenty twenty के एग्जाम कंडक्ट होने की कोई संभावना नहीं है। फिर भी इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़ आर्टिकल के अनुसार एच आर डी के एक ऑफिशियल ने बताया कि परीक्षा केंद्रों पर भीड़ से बचने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों में नीट आयोजित करने के लिए प्रस्ताव पर भी निगाह रखी जा रही है। हालांकि कोई निर्णय नहीं हुआ है और अगले ही कुछ दिनों में सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। तो इससे हम मान सकते हैं कि निन्यानवे परसेंट ऑफलाइन होने के चांसेज हैं। अगर होती है तो एक परसेंट चांसेज हैं कि ऑनलाइन मोड पर भी एग्जाम कंडक्ट हो सकती है। ये अगले एक दो दिन में स्पष्ट हो जाएगा कि एग्जाम ऑनलाइन मोड पर होगी या फिर offline mode पर होगी। लेकिन हमें ऑनलाइन मोड की एग्जाम के लिए भी तैयार रहना होगा। इसकी तैयारी के लिए आपको नेशनल टेस्टिंग अभ्यास जो ऐप है, ऑनलाइन टेस्ट की प्रैक्टिस करनी है उससे। मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे स्टूडेंट इस ऐप को दे रहे होंगे। इसमें आपकी ऑनलाइन मोड की अच्छी तैयारी हो जाएगी। ये अभी जल्दी ही अदर लैंग्वेज में भी अवेलेबल होगी, तो इससे आप ऑनलाइन मोड की अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं। वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि neet twenty twenty चाहे ऑनलाइन मोड में हो या offline mode में, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाय the way, अगर ऑनलाइन मोड पर होती है तो क्वेश्चन पेपर को कैसे सॉल्व करना है, इसकी प्रैक्टिस आप नेशनल टेस्ट अभ्यास ऐप से कर सकते हैं। इसके बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।